प्रूव करना है कि कॉन्जुगेट ऑफ z बराबर है z के, if and only if z is real. यहाँ पर जो 𝑖𝑓𝑓 है इसका क्या मतलब होता है, यानी सबसे पहले हम इसको प्रूव करेंगे इसकी मदद से और फिर इसको प्रूव करेंगे z conjugate is equal to z की मदद से, यानी हमें कन्वर्सली दो दफ़ा काम करना पड़ेगा। So 𝑖𝑓𝑓 if and only if. हम सबसे पहले एक लेट कर लेते हैं Complex Number, यानी मैं z का नाम दे देता हूँ a plus b iota, और इसका कॉन्जुगेट क्या होगा, जो इमेजिनरी पार्ट है उसका साइन चेंज हो जाएगा। सो जो मेरे पास पहला है कॉन्जुगेट ऑफ z बराबर है z के, ये गिवन है और मुझे प्रूव क्या करना है कि z is a real, किसकी मदद से, z conjugate is equal to z की मदद से। मैं इसकी मदद से z is a real number उसको प्रूव करूँगा, वेरीफाई करूँगा। सो कॉन्जुगेट ऑफ z और z की वैल्यू पुट कर दें लेफ्ट और राइट हैंड साइड पर। अब हमें क्या करना है, हमें जो लेफ्ट साइड पर है उसको राइट हैंड साइड पे शिफ्ट कर दो, या जो राइट हैंड साइड पर है a plus b iota उसको लेफ्ट हैंड साइड पे शिफ्ट कर दो। मैं क्या कर रहा हूँ, जो लेफ्ट हैंड साइड पर a minus b iota है इसको राइट हैंड साइड पे शिफ्ट कर रहा हूँ। तो ये मैं मेरे पास क्या आ जाएगा, a plus b iota minus into a minus b iota किसके इक्वल, ज़ीरो के। माइनस को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, साइन चेंज हो जाएंगे। तो ये जो हमारे पास प्लस ए है और माइनस ए कैंसिल हो जाएगा और b iota plus b iota क्या आंसर आ जाएगा, two b iota equal to zero. So two और आयोटा ज़ीरो नहीं हो सकता बिकॉज आयोटा किसके इक्वल होता है, स्क्वायर रूट माइनस वन के, और टू जो सा वो ज़ीरो नहीं हो सकता। सो ये दोनों जो टर्म्स हैं ये ज़ीरो नहीं हो सकती, तो फिर ज़ीरो क्या हो सकता है, बी। अगर मैं बी की जगह ज़ीरो पुट करूँ तो लेफ्ट हैंड साइड भी ज़ीरो और राइट हैंड साइड तो ऑलरेडी ज़ीरो है। सो मैं यहाँ पर प्रूव क्या किया, बी किसके इक्वल, ज़ीरो के। तो जो Complex Number है वो क्या था, z बराबर है a plus b iota, b की जगह क्या पुट कर दे, ज़ीरो, तो z का आंसर क्या आ गया, a। a क्या था, रियल, रियल नंबर नहीं था z का, Complex Number जो है। सो a हमारे पास क्या है, रियल नंबर, तो z जो सा वो फिर क्या होगा, is a real number. So ये हमने वेरीफाई कर लिया। अब क्या करना है, हमें इसका कन्वर्स फाइंड करना है, यानी अब हमें जो गिवन था पहले वो प्रूव करना है और जो पहले प्रूव किया था वो अब गिवन है। अब हमें गिवन क्या है कन्वर्सली में, z is a real number.
ये गिवन है और इसकी मदद से हम z कांजुगेट बराबर है z के ये प्रूव करेंगे। तो Complex Number क्या था, a प्लस बी आयोटा। तो इसका जो रियल पार्ट है वो क्या है, a, बिकॉज हमने क्या लिया, z इज़ अ रियल, ये गिवन है हमें। इस Complex Number का जो रियल पार्ट है वो गिवन है, z इज़ अ रियल, यानी z बराबर है a के। सो ये जो मेरे पास z बराबर है a के, इसको मैं इक्वेशन नंबर 1 का नाम दे देता हूँ। अब हमें क्या करना है, मुझे इसका कॉन्जुगेट लेना है, ये इक्वेशन नंबर 1 का। सो इक्वेशन नंबर 1 का कॉन्जुगेट लें, बिकॉज राइट हैंड साइड हमारे पास रियल नंबर ही है तो इसका कॉन्जुगेट वही रहेगा। इसको मैं इक्वेशन नंबर 2 का नाम देता हूँ। और 1 और 2 अगर मैं इन दोनों को देखूं तो इन दोनों की जो राइट हैंड साइड है वो बराबर है। अगर राइट हैंड साइड बराबर है तो लेफ्ट हैंड साइड भी क्या होगी, फिर बराबर होगी। तो यही नहीं हमने प्रूव करना था कि हमारे पास जो कॉन्जुगेट ऑफ z जो है वो बराबर है z के।